नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricket With Narayan के साथ। तो गाइज हम हमेशा की तरह लेकर आए cricket के तीन बड़े न्यूज़, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना।
Number one guys, Michael Clarke ने इंडिया cricket टीम को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। माइकल क्लार्क ने कहा कि अगर इंडिया को लगता है कि ये जो वो प्लेइंग इलेवन खिला रहे हैं वर्ल्ड कप में ये बेस्ट है तो उन्होंने यही खिलानी चाहिए और Virat Kohli ने एज अ ओपनर ही खेलना चाहिए, क्योंकि अभी तक जिन पिचेस पर Virat Kohli खेला है वो टफ थी ओपनिंग बैट्समैन के लिए और सिर्फ तीन लो स्कोर से डिफरेंस नहीं डालेगा Virat Kohli में। अगर इंडिया को लगता है कि Virat Kohli को ओपनिंग करवा के वो बेस्ट प्लेइंग इलेवन खिला रहे हैं तो उन्होंने सुपर एट में भी सेम ही स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए। और IPL के टाइम काफी सारे लोग ये बोल रहे थे कि Virat Kohli ये इंडिया के लिए नंबर तीन पर ही खेलेगा, लेकिन इंडिया की मैनेजमेंट ने उसे टॉप ऑफ the order रखा जहां वो IPL में बैटिंग करता है और देखे तो ये IPL उसका काफी अच्छा गया है, सो इसलिए उसे टीम ने टॉप ऑफ the order रखा है और इसीलिए मैं भी बिल्कुल कंसर्न नहीं हूँ उसके तीन लो स्कोर से। और अगर देखा जाए तो वो एक स्टेप क्लोजर गया है बिग स्कोर करने के लिए और सुपर एट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेज है इस टूर्नामेंट का और जो बेस्ट प्लेयर्स होते हैं वो यूजुअली ऐसे स्टेजेस पर ही रन बनाते हैं। Number two guys, Aakash Chopra ने Gautam Gambhir को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Aakash Chopra ने कहा कि Gautam Gambhir ने रिसेंटली इंटरव्यू दिया है हेड कोच के जॉब के लिए और ऐसा कहा जा रहा है कि ये एक वर्चुअल इंटरव्यू था और अगर देखा जाए तो Gautam Gambhir ये फ्रंट रनर है इस जॉब के रेस में और मुझे ऐसा लगता है कि ये एक इंटरेस्टिंग टेन्योर हो सकता है क्योंकि यहाँ Gautam Gambhir को काफी अच्छे से ट्रांजिशन मैनेज करना है और ये बिल्कुल भी इजी बात नहीं है। और नेक्स्ट तीन चार साल में दो हज़ार सत्ताईस का वर्ल्ड कप आने वाला है जिसके लिए Gautam Gambhir को टीम बनानी होगी। और अगर देखें तो दो हज़ार छब्बीस में भी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है और दो हज़ार सत्ताईस में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप भी है। सो ये एक इंपॉर्टेंट रोड मैप होगा प्रिपेयर करने के लिए और मुझे ऐसा लगता है कि Gautam Gambhir अपने टेन्योर में काफी बोल्ड डिसीजन ले सकता है। नंबर थ्री गाइस, अभिषेक नायर ने Rohit Sharma को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। अभिषेक नायर ने कहा कि जब Rohit Sharma ये पिक नहीं हुआ था दो हज़ार ग्यारह के वर्ल्ड कप के लिए तब मैंने उसे कहा था कि तू हार्डवर्क करता रहे क्योंकि उस टाइम उसका वेट काफी बढ़ गया था। और तब एक विजुअल आया था जिसमें Rohit Sharma और युवराज सिंह ये दोनों साथ में खड़े थे और रोहित के टमी पर एक सर्कल किया था और एरो पॉइंट आउट किया था उसके तरफ। और ये चीज मैं बिल्कुल भी नहीं भूल सकता। हम घर पर बैठे थे और टीवी देख रहे थे, तब लोग उसका काफी मजाक उड़ा रहे थे और इस विजुअल को देखने के बाद रोहित ने कहा था कि अब मुझे खुद को चेंज करना पड़ेगा। और उसके कुछ दिन बाद ही दो हज़ार ग्यारह के वर्ल्ड कप की टीम ये अनाउंस हुई और तब वो स्क्वाड का हिस्सा नहीं था और उस टाइम के बाद उसने खुद को चेंज किया और हिटमैन बना और उसके बाद से उसकी सारी चीजें ये चेंज हो गई, उसका अप्रोच चेंज हो गया और उसने अपने करियर को सीरियसली लिया। और ये मेरी फर्स्ट जर्नी थी ऐसे प्लेयर के साथ जिसने खुद को सक्सेसफुली चेंज किया था क्रिकेटर बनने के लिए। और उसके बाद से काफी लोगों के ओपिनियन ये चेंज हो गए उसको लेकर। लोग इससे पहले उसे काफी सारे चीजें बोलकर ट्रोल करते थे, उसे लोग टू मिनट Maggi Man बुलाते थे, लेकिन देखा जाए तो ऐसी काफी सारी चीजें हैं Rohit Sharma के बारे में बोलने के लिए। और उसने तब मुझे कहा था कि मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ जो भी तू बोलेगा। और उसके बाद जब IPL खत्म हुआ तब सारे लोग बोलने लगे थे कि ये Rohit Sharma नहीं है, ये कोई और प्लेयर है। उसने उस IPL में काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था।
चलिए गाइस, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।